C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। विज्ञान की ध्वनि पाठ्यपुस्तक, कक्षा आठ।
ऑडियो बुक विज्ञान, कक्षा आठ, अध्याय ग्यारह, बल तथा दाब, पृष्ठ 127 से पृष्ठ 145 तक। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय ग्यारह, बल तथा दाब, पृष्ठ 127। कक्षा सात में आप सीख चुके हैं कि वस्तुएँ गति कैसे करती हैं। क्या आप बता सकते हैं कि हम ये कैसे निश्चित करते हैं कि कोई वस्तु दूसरी वस्तु से अधिक तेज़ी से गतिशील है? किसी वस्तु द्वारा एकांक समय में चली गई दूरी क्या सूचित करती है? आप ये भी जानते हैं कि ज़मीन पर लुढ़कती हुई गेंद जैसी कोई गतिशील वस्तु धीमी हो जाती है। कभी-कभी ये अपनी गति की दिशा भी बदल सकती है। ये भी संभव है कि गेंद धीमी हो जाए तथा अपनी दिशा भी बदल ले। क्या आपने कभी सोचा है कि गतिशील वस्तु धीमी या तेज कैसे हो जाती है अथवा अपनी गति की दिशा कैसे बदल लेती है? आइए अपने प्रतिदिन के कुछ अनुभवों को स्मरण करें। किसी फुटबॉल को गतिशील करने के लिए क्या करते हैं? किसी गतिशील गेंद को और अधिक तेज़ी से चलाने के लिए आप क्या करते हैं? एक गोली यानी गोल रक्षक गेंद को किस प्रकार रोकता है? हॉकी का खिलाड़ी हॉकी से प्रहार करके किसी गतिशील गेंद की दिशा बदल देता है। क्षेत्र रक्षक बल्लेबाज द्वारा हिट की गई गेंद को कैसे रोकते हैं? चित्र ग्यारह दशमलव एक। ए, गोली गोल को बचाते हुए। बी, हॉकी का खिलाड़ी गेंद पर प्रहार करते हुए। सी, क्षेत्र रक्षक गेंद को रोकते हुए। इन सभी स्थितियों में गेंद की गति को तेज या धीमा कर दिया जाता है अथवा इसकी गति की दिशा को बदल दिया जाता है। हम प्रायः कहते हैं कि जब किसी गेंद को धक्का देते हैं, फेंकते हैं, ठोकर मारते हैं या प्रहार करते हैं तो उस पर बल लगाया जाता है। बल क्या है? जिन वस्तुओं पर यह लगाया जाता है उन पर यह क्या प्रभाव डालता है? इस अध्याय में हम ऐसे ही प्रश्नों के उत्तर खोजेंगे।
ग्यारह दशमलव एक, बल, Apkarshan या Abhikarshan. उठाना, खोलना, बंद करना, ठोकर मारना, हिट करना, प्रहार करना, Dhakka Dena, Kheenchna आदि ऐसी क्रियाएँ हैं जो प्रायः कुछ कार्यों का वर्णन करने के लिए प्रयोग की जाती हैं। इनमें से प्रत्येक कार्य प्रायः वस्तु की गति में किसी प्रकार का परिवर्तन लाने का प्रयास करता है। क्या इन शब्दों की जगह एक या अधिक अन्य शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं? आइए ज्ञात करें। पृष्ठ 128। क्रियाकलाप 11.1। सारणी 11.1 में वस्तुओं की गति की सुपरिचित स्थितियों के कुछ उदाहरण दिए गए हैं। आप इनमें कुछ ऐसी ही और अधिक स्थितियों को जोड़ सकते हैं तथा इन उदाहरणों में से कुछ को बदल सकते हैं। प्रत्येक दशा में कार्य को Dhakka Dena अथवा या Kheenchna के रूप में पहचानिए तथा सारणी में लिखिए। आपकी सहायता के लिए एक उदाहरण दिया गया है। सारणी 11.1। कुछ कार्यों को Apkarshan तथा Abhikarshan के रूप में पहचानना। इस सारणी में चार मुख्य शीर्षक दिए गए हैं। क्रम संख्या, स्थिति का वर्णन, कार्य, Dhakka Dena, चयन करना, Kheenchna, ठोकर मारना, उठाना, झुकाना, उड़ाना, फेंकना, बंद करना, प्रहार करना, ऊपर उठाना, वह कार्य को व्यक्त कर सकते हैं। इस शीर्षक के अंतर्गत दो उपशीर्षक दिए गए हैं, Apkarshan, Abhikarshan. क्रम संख्या एक, मेज पर रखी पुस्तक को गतिशील बनाना। कार्य, Dhakka Dena, Kheenchna, उठाना, रिक्त स्थान, Apkarshan हाँ, Abhikarshan हाँ। क्रम संख्या दो के सामने लिखा है दरवाजे को खोलना या बंद करना। इसके सामने दिए गए सभी बक्से खाली हैं। क्रम संख्या तीन, कुएँ से पानी की बाल्टी को Kheenchna. इसके सामने दिए गए सभी बक्से खाली हैं। क्रम संख्या चार, फुटबॉल के खिलाड़ी का पेनल्टी किक लेना। इसके सामने दिए गए सभी बक्से खाली हैं। क्रम संख्या पाँच, एक बल्लेबाज द्वारा क्रिकेट की गेंद पर प्रहार करना।
इसके सामने दिए गए सभी बक्से खाली हैं। क्रम संख्या छह, लदी हुई बैलगाड़ी को चलाना। इसके सामने दिए गए सभी बक्से खाली हैं। क्रम संख्या सात, किसी मेज की दराज को खोलना। इसके सामने दिए गए सभी बक्से खाली हैं। क्या आपने ध्यान दिया कि इनमें से प्रत्येक कार्य को Abhikarshan यानी Kheenchna या Apkarshan यानी Dhakka Dena अथवा दोनों के रूप में व्यक्त किया जा सकता है? क्या हम इससे ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि किसी वस्तु को गति में लाने के लिए उसे Dhakka Dena यानी अपकर्षित करना या Kheenchna अर्थात अभिकर्षित करना पड़ता है? विज्ञान में किसी वस्तु पर लगने वाले धक्के, Abhikarshan या खिंचाव, Apkarshan को बल कहते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि वस्तुओं को दी गई गति बल लगने के कारण होती है। वस्तु पर बल कब लगता है? आइए ज्ञात करें। पहेली ने कहा, मैंने कक्षा छह में पढ़ा है कि चुंबक एक लोहे के टुकड़े को अपनी ओर आकर्षित करता है। क्या आकर्षण भी एक खिंचाव Abhikarshan है? किसी चुंबक के दो समान ध्रुवों के बीच प्रतिकर्षण के बारे में आप क्या सोचते हैं? ये खिंचाव Abhikarshan है या धक्का Apkarshan है? पृष्ठ एक सौ उनतीस, ग्यारह दशमलव दो, बल अन्योन्य क्रिया के कारण लगते हैं। मान लीजिए कोई आदमी स्थिर कार के पीछे खड़ा है, चित्र ग्यारह दशमलव दो ए। क्या उसकी उपस्थिति के कारण कार गति में आएगी? मान लीजिए अब आदमी कार को धक्का लगाना प्रारंभ करता है, चित्र ग्यारह दशमलव दो बी, अर्थात वो इस पर बल लगाता है। कार लगाए गए बल की दिशा में गति करना प्रारंभ कर सकती है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर चित्र ग्यारह दशमलव दो ए दिखाया गया है। इस चित्र में कार के पीछे खड़ा एक आदमी दिखाया गया है। इस चित्र के नीचे चित्र ग्यारह दशमलव दो बी दिखाया गया है। इस चित्र में एक आदमी द्वारा कार को धक्का लगाते हुए दिखाया गया है। ध्यान दीजिए कि कार को गति देने के लिए आदमी को इसे धक्का लगाते रहना होगा। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र ग्यारह दशमलव तीन ए दिखाया गया है। इस चित्र में दो लड़कियाँ एक दूसरे पर हाथों द्वारा बल लगाकर एक दूसरे को धकेलने की कोशिश कर रही हैं। इस चित्र के नीचे एक प्रश्न पूछा गया है, कौन किसे धकेल रहा है?
चित्र 11.3 तीन स्थितियाँ दर्शाता है, जिनसे संभवतः आप परिचित होंगे। क्या आप बता सकते हैं कि इन स्थितियों में कौन खींच रहा है और कौन धक्का दे रहा है? चित्र 11.3 ए में दोनों लड़कियाँ एक दूसरे को धक्का देती हुई प्रतीत होती हैं, जबकि चित्र 11.3 बी में लड़कियों का युग्म एक दूसरे को खींचने का प्रयत्न कर रहा है। इस पृष्ठ पर ऊपर चित्र 11.3 बी प्रदर्शित किया गया है और पूछा गया है कि कौन किसे खींच रहा है। इसी प्रकार चित्र 11.3 सी में गाय तथा आदमी दोनों एक दूसरे को खींचते प्रतीत होते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र 11.3 सी दिखाया गया है और पूछा गया है कि कौन किसे खींच रहा है। यहाँ पर दर्शाई गई दोनों स्थितियों में लड़कियाँ एक दूसरे पर बल लगा रही हैं। क्या यह बात आदमी तथा गाय पर भी लागू होती है? इन उदाहरणों से हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि बल लगने के लिए कम से कम दो वस्तुओं में अन्योन्य क्रिया होनी आवश्यक है। इस प्रकार दो वस्तुओं के बीच अन्योन्य क्रिया के कारण उनके बीच बल लगता है। पृष्ठ 130 11.3 बलों की खोजबीन। आइए बलों के बारे में कुछ अधिक सीखने का प्रयत्न करें। क्रियाकलाप 11.2 कोई भारी वस्तु जैसे मेज या संदूक लीजिए जिसे आप ज़ोर से धकेलने पर ही गति में ला सकें। इसे अकेले धकेलने का प्रयत्न कीजिए। क्या आप इसे खिसका पाते हैं? अब अपने किसी मित्र से कहिए कि बक्से को उसी दिशा में धकेलने में आपकी सहायता करे। चित्र 11.4 ए। क्या अब इसको खिसकाना आसान है? क्या आप बता सकते हैं कि ऐसा क्यों हुआ? अब उसी वस्तु को फिर से धकेलिए, लेकिन इस बार अपने मित्र से कहिए कि वो इसे विपरीत दिशा में धकेले। चित्र 11.4 बी। क्या वस्तु गतिमान होती है? यदि यह गति में आती है तो इसकी गति की दिशा को नोट कीजिए। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि आप में से कौन अधिक बल लगा रहा है? इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र 11.4 दर्शाया गया है।
इस चित्र में दो मित्र एक भारी वस्तु को धक्का देते हुए दिखाए गए हैं। चित्र 11.4 ए में दोनों मित्र भारी वस्तु को एक ही दिशा में धक्का देते हुए दिखाए गए हैं, जबकि चित्र 11.4 बी में दोनों मित्र एक वस्तु को विपरीत दिशा में धक्का देते हुए दिखाए गए हैं। क्या आपने कभी रस्साकशी का खेल देखा है? इस खेल में दो टोलियाँ एक रस्से को विपरीत दिशा में खींचती हैं, चित्र 11.5। दोनों टोलियों के सदस्य रस्से को अपनी दिशा में खींचने का प्रयत्न करते हैं। कभी-कभी रस्सा बिल्कुल नहीं खिसकता। क्या यह चित्र 11.3 बी में दर्शाई गई स्थिति के समान नहीं है? जो टोली अधिक ज़ोर से खींचती है, अर्थात अधिक बल लगाती है, अंत में वही खेल में विजयी होती है। इस पृष्ठ पर ऊपर चित्र 11.5 दिखाया गया है। इस चित्र में रस्साकशी का खेल दिखाया गया है। यदि दोनों टोलियाँ रस्से को समान बल से खींचती हैं तो रस्सा खिसकता नहीं। ये उदाहरण बल के बारे में क्या सुझाते हैं? किसी वस्तु पर एक ही दिशा में लगाए गए बल जुड़ जाते हैं। अब स्मरण कीजिए कि क्रियाकलाप 11.2 में जब आप तथा आपके मित्र ने भारी संदूक को एक ही दिशा में धकेला था तो क्या हुआ था? यदि किसी वस्तु पर दो बल विपरीत दिशा में कार्य करते हैं तो इस पर लगने वाला कुल नेट बल दोनों बलों के अंतर के बराबर होता है। क्रियाकलाप 11.2 में जब आप दोनों भारी संदूक को विपरीत दिशा में धकेल रहे थे तो आपने क्या देखा था? स्मरण कीजिए कि रस्साकशी के खेल में जब दोनों टोलियाँ रस्से पर बराबर बल लगाकर खींचती हैं तो रस्सा किसी भी दिशा में नहीं जाता। इस प्रकार हमने सीखा कि एक बल दूसरे से बड़ा, छोटा या बराबर हो सकता है। बल की प्रबलता प्रायः इसके परिमाण से मापी जाती है। बल के बारे में बताते समय हमें उस दिशा का उल्लेख करना भी आवश्यक है जिसमें बल कार्य करता है। ये भी याद रखिए, यदि लगाए गए बल की दिशा या परिमाण में परिवर्तन हो जाए तो इसका प्रभाव भी बदल जाता है। पहेली ने पूछा, क्या इसका अर्थ यह है कि यदि किसी वस्तु पर विपरीत दिशाओं में लगने वाले बल बराबर हैं तो उस पर लगने वाला नेट बल शून्य होगा? पृष्ठ 131।
इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। सामान्य रूप में किसी वस्तु पर एक से अधिक बल लगे हो सकते हैं, तथापि वस्तु पर इनका प्रभाव नेट बल के कारण ही होता है। ग्यारह दशमलव चार। बल वस्तु की गति की अवस्था में परिवर्तन कर सकता है। आइए अब ज्ञात करें कि जब किसी वस्तु पर बल लगता है तो क्या होता है। क्रियाकलाप ग्यारह दशमलव तीन। रबड़ की एक गेंद लीजिए तथा इसे किसी समतल सतह जैसे मेज पर या कंक्रीट के फर्श पर रखिए। अब गेंद को धीरे से समतल सतह पर धक्का दीजिए। चित्र ग्यारह दशमलव छह। क्या गेंद गति में आ जाती है? गतिशील गेंद को फिर से धक्का दीजिए। क्या इसकी चाल में कुछ परिवर्तन होता है? यह बढ़ती है या घटती है? अब अपनी हथेली को गतिशील गेंद के सामने रखिए। जैसे ही गतिशील गेंद इसे स्पर्श करे, हथेली को हटा लीजिए। क्या आपकी हथेली गेंद पर कोई बल लगाती है? गेंद की चाल पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है? क्या यह बढ़ती है या घटती है? यदि आप गतिशील गेंद को अपनी हथेली से रोक लें तो क्या होगा? चित्र ग्यारह दशमलव छह। विराम अवस्था में गेंद पर बल लगाने पर वो गतिशील हो जाती है। आप इसी प्रकार की अन्य स्थितियों पर विचार कर सकते हैं। उदाहरण के लिए पेनल्टी किक लेते समय खिलाड़ी गेंद पर बल लगाता है। किक लगने से पहले गेंद विराम अवस्था में थी, अतः इसकी चाल शून्य थी। लगाए गए बल ने गेंद को गोल की ओर गति प्रदान की। मान लीजिए गोली गोल बचाने के लिए गेंद पर झपटता है या उछलता है। इस क्रिया द्वारा गोली गतिशील गेंद पर बल लगाने का प्रयत्न करता है। उसके द्वारा लगाया गया बल गेंद को रोक सकता है या विक्षेपित कर सकता है और गोल होने से बचा सकता है। यदि गोली गेंद को रोकने में सफल हो जाता है तो इसकी चाल शून्य हो जाती है। ये प्रेक्षण सुझाते हैं कि किसी वस्तु पर लगाए गए बल द्वारा उसकी चाल बदली जा सकती है। यदि लगाया गया बल गति की दिशा में है तो वस्तु की चाल बढ़ जाती है। यदि बल वस्तु की गति की दिशा के विपरीत दिशा में लगाया जाए तो वस्तु की चाल कम हो जाती है।
बूझो ने कहा, मैंने बच्चों को एक दूसरे से रबड़ के टायर या किसी घेरे को धकेलकर तेज चलाने की होड़ लगाते देखा है। चित्र ग्यारह दशमलव सात। अब मैं समझ गया हूँ कि धक्का देने पर टायर की चाल क्यों बढ़ जाती है। इस पृष्ठ पर चित्र ग्यारह दशमलव सात दिखाया गया है। इसके माध्यम से यह बताया गया है कि टायर को तेज गति से चलाने के लिए इसे लगातार धक्का लगाना पड़ता है। पृष्ठ 132। पहेली ये जानने के लिए उत्सुक है कि क्या बल लगाने से केवल वस्तु की चाल ही परिवर्तित होती है। आइए ज्ञात करें। क्रियाकलाप ग्यारह दशमलव चार। एक गेंद लीजिए तथा इसे क्रियाकलाप ग्यारह दशमलव तीन की भांति किसी समतल सतह पर रखिए। गेंद को धक्का देकर चलाइए। चित्र ग्यारह दशमलव आठ ए। अब चित्र ग्यारह दशमलव आठ बी में दर्शाए अनुसार इसके रास्ते में एक पैमाना रखिए। ऐसा करने से आप गतिशील गेंद पर एक बल लगाएँगे। क्या पैमाने से टकराने के पश्चात गेंद उसी दिशा में गति करती रहती है? इस क्रियाकलाप को दोहराइए तथा प्रत्येक बार पैमाने को इस प्रकार रखिए कि ये गतिशील गेंद के पथ से पहले से भिन्न कोण बनाए। प्रत्येक स्थिति में पैमाने से टकराने के पश्चात गेंद की गति की दिशा के बारे में अपने प्रेक्षणों को नोट कीजिए। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र ग्यारह दशमलव आठ दिखाया गया है। चित्र ग्यारह दशमलव आठ ए में किसी समतल सतह पर गेंद को धक्का देकर गतिशील करना दिखाया गया है। चित्र ग्यारह दशमलव आठ बी में गेंद के रास्ते में रखे पैमाने से टकराने के पश्चात गेंद की गति की दिशा को दिखाया गया है। अब कुछ और उदाहरणों पर विचार करते हैं। वॉलीबॉल के खेल में खिलाड़ी प्रायः विजयी चाल बनाने के लिए गतिशील गेंद को धकेलकर अपनी टीम के साथियों के पास उसे पहुँचा देते हैं। कभी-कभी ज़ोर से प्रहार करके गेंद को मैदान के दूसरी ओर पहुँचा दिया जाता है। क्रिकेट में बल्लेबाज बल्ले से गेंद पर बल लगाकर अपना शॉट खेलते हैं। क्या इन स्थितियों में गेंद की गति की दिशा में कोई परिवर्तन होता है? इन सभी उदाहरणों में बल लगने के कारण गतिशील गेंद की चाल तथा दिशा बदल जाती है। क्या आप इस प्रकार के कुछ और उदाहरण प्रस्तुत कर सकते हैं?
किसी वस्तु की चाल अथवा उसकी गति की दिशा अथवा दोनों में होने वाले परिवर्तन को इसकी गति की अवस्था में परिवर्तन द्वारा व्यक्त किया जाता है। अतः बल द्वारा किसी वस्तु की गति की अवस्था में परिवर्तन लाया जा सकता है। गति की अवस्था। किसी वस्तु की गति की अवस्था का वर्णन इसकी चाल तथा गति की दिशा से किया जाता है। विराम अवस्था को शून्य चाल की अवस्था माना जाता है। कोई वस्तु विराम अवस्था में अथवा गतिशील में हो सकती है। दोनों ही इसकी गति की अवस्थाएँ हैं। क्या इसका यह अर्थ है कि बल लगने पर सदैव ही किसी वस्तु की गति की अवस्था में परिवर्तन होगा? आइए पता करें। यह हमारा सामान्य अनुभव है कि अनेक बार बल लगाने पर भी वस्तु की गति की अवस्था में परिवर्तन नहीं होता। उदाहरण के लिए, एक भारी संदूक आपके द्वारा अधिकतम बल लगाए जाने पर भी गति न करे। इसी प्रकार यदि आप किसी दीवार को धकेलने का प्रयास करें तो उस पर आपको बल का कोई प्रभाव दिखाई नहीं देगा। पृष्ठ 133 ग्यारह दशमलव पाँच। बल किसी वस्तु की आकृति में परिवर्तन कर सकता है। क्रियाकलाप ग्यारह दशमलव पाँच। सारणी ग्यारह दशमलव दो के स्तंभ एक में कुछ ऐसी स्थितियाँ दी गई हैं जिनमें वस्तुएँ गति नहीं कर सकती। सारणी के स्तंभ दो में वे विधियाँ सुझाई गई हैं जिसमें प्रत्येक वस्तु पर बल लगाया जा सकता है, जबकि स्तंभ तीन इन क्रियाओं का चित्र दर्शाता है। जिन स्थितियों में संभव हो, बल का प्रभाव देखने का प्रयत्न कीजिए। आप अपने पर्यावरण में उपलब्ध सामग्री का उपयोग करके इसी प्रकार की कुछ अन्य स्थितियों को भी यहाँ पर जोड़ सकते हैं। अपने प्रेक्षणों को सारणी के स्तंभ चार तथा पाँच में नोट कीजिए। सारणी ग्यारह दशमलव दो, वस्तुओं पर बल के प्रभाव का अध्ययन करना। इस सारणी में चार प्रमुख शीर्षक दिए गए हैं। स्थिति का वर्णन, बल कैसे लगाएँ, चित्र, बल का प्रभाव। इस शीर्षक के अंतर्गत दो उपशीर्षक दिए गए हैं, गति की अवस्था में परिवर्तन, आकृति में परिवर्तन, और इन दोनों उपशीर्षकों के नीचे हाँ और नहीं के विकल्प दिए गए हैं। स्थिति का वर्णन, एक प्लेट में गुंथा हुआ आटा। बल कैसे लगाएँ, हाथ से नीचे की ओर दबाने पर। चित्र में दोनों हाथों से आटे को गूंथते हुए दिखाया गया है।
इस कॉलम के आगे हाँ नहीं के विकल्प दिए गए हैं। साइकिल की गद्दी में लगी कमानी। बल कैसे लगाएँ? गद्दी पर बैठकर। इसके आगे साइकिल की गद्दी पर बैठे हुए एक व्यक्ति को दिखाया गया है और इसके आगे खाली बक्से दिखाए गए हैं। स्थिति का वर्णन। एक हुक या दीवार में लगी कील से लटका रबड़ का छल्ला। बल कैसे लगाएँ? एक भार लटकाकर या इसके स्वतंत्र सिरे को खींचकर। चित्र। इस चित्र में एक कील से धागे के ज़रिए भार को लटकाते हुए दिखाया गया है। इसके आगे खाली बक्से दिखाए गए हैं। स्थिति का वर्णन। दो ईंटों पर रखा प्लास्टिक या धातु का पैमाना। बल कैसे लगाएँ? स्केल के बीचों बीच एक भार रखकर। चित्र। इस चित्र में एक स्केल के बीचों बीच एक भार रखा हुआ है और उस स्केल के दोनों सिरे दो अलग-अलग ईंटों पर रखे गए हैं। इसके सामने खाली स्थान दिखाए गए हैं। पृष्ठ 134। सारणी 11.2 के प्रेक्षणों से आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं? जब आप अपनी हथेलियों के बीच एक फूले हुए गुब्बारे को रखकर दबाते हैं तो क्या होता है? जब गुंथे आटे की लोई को बेलकर चपाती बनाते हैं तो उसकी आकृति पर क्या प्रभाव पड़ता है? जब आप मेज पर रखी किसी रबड़ की गेंद को दबाते हैं तो क्या होता है? इन सभी उदाहरणों में आपने देखा कि किसी वस्तु पर बल लगाने से उसकी आकृति में परिवर्तन हो सकता है। ये सभी क्रियाकलाप कर लेने के पश्चात अब आप समझ गए होंगे कि बल किसी वस्तु को विराम अवस्था से गति में ला सकता है, गतिशील वस्तु की चाल में परिवर्तन कर सकता है, गतिशील वस्तु की दिशा में परिवर्तन कर सकता है, वस्तु की आकृति में परिवर्तन ला सकता है, इनमें से कुछ अथवा सभी प्रभावों को उत्पन्न कर सकता है। ये स्मरण रखना आवश्यक है कि यद्यपि बल इनमें से एक या अधिक प्रभावों को उत्पन्न कर सकता है, तथापि इनमें से कोई भी प्रभाव बगैर बल लगाए उत्पन्न नहीं हो सकता। अतः कोई वस्तु बिना बल लगाए अपने आप गति में नहीं आ सकती, अपने आप दिशा परिवर्तित नहीं कर सकती तथा अपने आप आकृति में परिवर्तन नहीं ला सकती।
ग्यारह दशमलव छह Sampark Bal, Peshiya Bal. क्या आप मेज पर रखी किसी पुस्तक को बगैर छुए धकेल या उठा सकते हैं? क्या बगैर पकड़े पानी की किसी बाल्टी को उठा सकते हैं? सामान्यतः किसी वस्तु पर बल लगाने के लिए आपके शरीर का वस्तु के साथ संपर्क होना चाहिए। संपर्क किसी छड़ी या रस्सी की सहायता से भी हो सकता है। जब हम किसी वस्तु जैसे अपने विद्यालय के बस्ते को धकेलते हैं या पानी की बाल्टी को उठाते हैं तो बल कहां से आता है? ये बल हमारे शरीर की मांसपेशियों द्वारा लगता है। हमारी मांसपेशियों के क्रियास्वरूप लगने वाले बल को Peshiya Bal कहते हैं। Peshiya Bal ही हमें अपने सभी क्रियाकलाप करने योग्य बनाता है। इन क्रियाकलापों में शरीर की गति तथा मुड़ना भी सम्मिलित है। कक्षा सात में आपने पढ़ा है कि पाचन प्रक्रिया में भोजन आहार नाल में आगे की ओर धकेला जाता है। क्या इस प्रक्रिया को Peshiya Bal करता है? आप ये भी जानते हैं कि श्वसन प्रक्रिया में वायु अंदर लेते तथा बाहर निकालते समय फेफड़े फैलते और सिकुड़ते हैं। श्वसन प्रक्रिया को संभव बनाने के लिए ये पेशियां कहां स्थित हैं? हमारे शरीर में पेशियों द्वारा बल लगाने के क्या कुछ और उदाहरण आप बतला सकते हैं? पशु भी अपने शारीरिक क्रियाकलापों तथा अन्य कार्यों को करने के लिए Peshiya Bal का उपयोग करते हैं। बैल, घोड़े, गधे या ऊंट जैसे पशु हमारे लिए विभिन्न कार्य करने के लिए उपयोग किए जाते हैं। इन कार्यों को करने के लिए वे Peshiya Bal का उपयोग करते हैं। चित्र ग्यारह दशमलव नौ। इस पृष्ठ पर चित्र ग्यारह दशमलव नौ दिखाया गया है। इस चित्र के माध्यम से यह बताने की कोशिश की गई है कि पशुओं का Peshiya Bal अनेक कठिन कार्यों को करने के लिए प्रयोग किया जाता है। पृष्ठ 135। क्योंकि Peshiya Bal तभी लगाया जा सकता है जब पेशियां किसी वस्तु के संपर्क में हों, इसलिए इसे Sampark Bal भी कहते हैं। क्या अन्य प्रकार के Sampark Bal भी हैं? आइए पता करें। Gharshan. अपने कुछ अनुभवों को स्मरण कीजिए। फर्श पर लुढ़कने वाली गेंद धीरे-धीरे धीमी हो जाती है और अंत में रुक जाती है। साइकिल चलाते समय जब हम पैडल चलाना बंद कर देते हैं तो यह भी धीरे-धीरे धीमी होती है और अंत में रुक जाती है। किसी कार या स्कूटर के इंजन को बंद कर देने पर वो भी कुछ समय बाद रुक जाता है।
इसी प्रकार नाव भी खेना बंद कर देने पर कुछ दूर चलकर रुक जाती है। क्या आप इस प्रकार के कुछ अन्य अनुभवों को इनमें जोड़ सकते हैं? इन सभी स्थितियों में वस्तुओं पर कोई बल लगता प्रतीत नहीं होता। फिर भी इनकी चाल धीरे-धीरे कम होती जाती है और अंत में ये विराम अवस्था में आ जाती है। इनकी गति की अवस्था में परिवर्तन किस कारण होता है? क्या इन पर कोई बल लग रहा होता है? क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि प्रत्येक दशा में बल किस दिशा में लग रहा होगा? इन सभी उदाहरणों में वस्तुओं की गति की अवस्था में परिवर्तन का कारण Gharshan बल है। फर्श तथा गेंद की सतहों के बीच लगने वाला Gharshan बल ही गतिशील गेंद को विराम अवस्था में लाता है। इसी प्रकार पानी तथा नाव की सतहों के बीच Gharshan खेना बंद करने पर नाव को रोक देता है। Gharshan बल सभी गतिशील वस्तुओं पर लगता है और इसकी दिशा सदैव गति की दिशा के विपरीत होती है, क्योंकि Gharshan बल दो सतहों के बीच संपर्क के कारण उत्पन्न होता है, इसलिए ये भी Sampark Bal का एक उदाहरण है। इस बल के बारे में आप अधिक जानकारी अध्याय 12 में प्राप्त करेंगे। आप ये जानने के लिए उत्सुक होंगे कि क्या ये आवश्यक है कि किसी वस्तु पर लगने वाला बल सदैव Sampark Bal ही हो। आइए पता लगाएँ। ग्यारह दशमलव सात Asampark Bal, Chumbakiya Bal, क्रियाकलाप ग्यारह दशमलव छह। छड़ चुंबकों का एक युग्म लीजिए। चित्र ग्यारह दशमलव एक शून्य में दर्शाए अनुसार एक चुंबक को तीन गोल पेंसिलों या लकड़ी के बेलनों, रोलरों पर रखिए। अब दूसरे चुंबक के एक सिरे को बेलनों पर रखे चुंबक के सिरे के समीप लाइए। ध्यान रखिए कि दोनों चुंबक एक दूसरे को स्पर्श न करें। देखिए क्या होता है। अब चुंबक के दूसरे सिरे को बेलनों पर रखे चुंबक के उसी सिरे के समीप लाइए। चित्र ग्यारह दशमलव एक शून्य। प्रत्येक बार नोट कीजिए कि क्या होता है जब दूसरे चुंबक को बेलनों पर रखे चुंबक के समीप लाया जाता है। इस पृष्ठ पर नीचे चित्र ग्यारह दशमलव एक शून्य दिखाया गया है। इस चित्र के माध्यम से दो चुंबकों के बीच आकर्षण तथा प्रतिकर्षण का प्रेक्षण करना प्रदर्शित किया गया है। पृष्ठ 136।
क्या बेलनों पर रखा चुंबक दूसरे चुंबक को समीप लाने पर गति करने लगता है? क्या यह सदैव समीप आने वाले चुंबक की दिशा में गति करता है? ये प्रेक्षण क्या सुझाते हैं? क्या इसका अर्थ यह है कि चुंबकों के बीच कोई बल अवश्य ही कार्य कर रहा है? कक्षा छह में आप सीख चुके हैं कि दो चुंबकों के समान ध्रुव एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं तथा असमान ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। दो वस्तुओं के बीच आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण को भी खींचने या Dhakka Dena के रूप में देखा जा सकता है। क्या चुंबकों के बीच लगने वाले बल को देखने के लिए आपको इन्हें संपर्क में लाना पड़ता है? एक चुंबक दूसरे चुंबक पर बगैर संपर्क में आए ही बल लगा सकता है। चुंबक द्वारा लगाया गया बल Asampark Bal का एक उदाहरण है। इसी प्रकार चुंबक द्वारा किसी लोहे के टुकड़े पर लगाया गया बल भी Asampark Bal है। Sthirvaidyut Bal. क्रियाकलाप ग्यारह दशमलव सात। प्लास्टिक का एक स्ट्रॉ लीजिए और इसको लगभग दो बराबर भागों में काट लीजिए। धागे की सहायता से एक टुकड़े को किसी मेज के किनारे से लटकाइए, चित्र ग्यारह दशमलव एक एक। अब स्ट्रॉ के दूसरे टुकड़े को अपने हाथ में पकड़िए और इसके स्वतंत्र सिरे को कागज़ की एक शीट से रगड़िए। स्ट्रॉ के रगड़े हुए सिरे को लटके हुए स्ट्रॉ के समीप लाइए। सुनिश्चित कीजिए कि दोनों टुकड़े एक दूसरे को स्पर्श न करें। आप क्या देखते हैं? अब लटके हुए स्ट्रॉ के स्वतंत्र सिरे को कागज़ की शीट से रगड़िए। फिर से दूसरे स्ट्रॉ के टुकड़े को, जिसे पहले ही कागज़ की शीट से रगड़ा जा चुका है, लटके हुए स्ट्रॉ के स्वतंत्र सिरे के समीप लाइए। अब आप क्या देखते हैं? चित्र ग्यारह दशमलव एक एक दिखाया गया है। इस चित्र में यह बताने की कोशिश की गई है कि कागज़ से रगड़ा हुआ स्ट्रॉ दूसरे स्ट्रॉ को आकर्षित करता है, लेकिन यदि लटका हुआ स्ट्रॉ भी कागज़ की शीट से रगड़ा जाए तो ये उसे प्रतिकर्षित करता है। कागज़ की शीट से रगड़ा जाने पर स्ट्रॉ स्थिर वैद्युत आवेश उपार्जित कर लेता है। ऐसा स्ट्रॉ आवेशित वस्तु का एक उदाहरण है।
एक आवेशित वस्तु द्वारा किसी दूसरी आवेशित अथवा अनावेशित वस्तु पर लगाया गया बल Sthirvaidyut Bal कहलाता है। वस्तुओं के संपर्क में न होने पर भी यह बल कार्य करता है, इसलिए Sthirvaidyut Bal Asampark Bal का एक अन्य उदाहरण है। आप अध्याय पंद्रह में विद्युत आवेशों के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। गुरुत्वाकर्षण बल। आप जानते हैं कि यदि कोई सिक्का या पेन आपके हाथ से छूट जाए तो यह धरती की ओर गिरता है। पेड़ से अलग होने के पश्चात पत्तियाँ या फल भी धरती की ओर ही गिरते हैं। क्या कभी आपने सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? जब सिक्का आपके हाथ में पकड़ा हुआ है तो यह विराम अवस्था में है। जैसे ही इसको छोड़ा जाता है यह नीचे की ओर गिरना प्रारंभ हो जाता है। इससे स्पष्ट है कि सिक्के की गति की अवस्था में परिवर्तन होता है। क्या इस पर बिना बल लगे ऐसा हो सकता है? यह बल कौन सा है? पृष्ठ एक सौ सैंतीस। वस्तुएँ पृथ्वी की ओर इसलिए गिरती हैं क्योंकि ये उन्हें अपनी ओर आकर्षित करती है। इस बल को Gurutv बल या केवल गुरुत्व कहते हैं। ये एक आकर्षण बल है। Gurutv बल प्रत्येक वस्तु पर लगता है। Gurutv बल हम सभी पर हर समय बगैर हमारी जानकारी के लगता रहता है। जैसे ही हम कोई नल खोलते हैं, पानी धरती की ओर बहने लगता है। Gurutv बल के कारण ही नदियों में पानी नीचे की ओर बहता है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में पीले रंग के बक्से में गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। गुरुत्व केवल पृथ्वी का ही गुण नहीं है। वास्तव में विश्व में सभी वस्तुएँ, चाहे वे छोटी हों या बड़ी हों, एक दूसरे के ऊपर बल लगाती हैं। ये गुरुत्वाकर्षण बल कहलाता है। ग्यारह दशमलव आठ, दाब। आपने कक्षा सात में पढ़ा है कि तूफान या चक्रवात के समय प्रबल पवन घर की छतों को भी उड़ा ले जाती है। आपने ये भी सीखा है कि पवन तथा चक्रवात वायु दाब के अंतर के कारण बनते हैं। क्या दाब तथा बल में कोई संबंध है? आइए पता लगाएँ। किसी लकड़ी के तख्ते में एक कील को इसके शीर्ष से ठोकने का प्रयत्न कीजिए। क्या आप सफल हो पाते हैं? अब कील को नुकीले सिरे से ठोकने का प्रयत्न कीजिए। चित्र ग्यारह दशमलव एक दो। क्या आप इस बार इसे ठोक पाते हैं?
इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे नीचे चित्र ग्यारह दशमलव एक दो दिखाया गया है। इस चित्र में लकड़ी के तख्ते में कील ठोकते हुए दिखाई गई है। सब्जियों को किसी कुंठित ब्लंट चाकू तथा उसके बाद एक तीखे चाकू से काटने का प्रयास कीजिए। किसमें आसानी है? क्या आपको ऐसा लगता है कि जिस क्षेत्रफल पर बल लगाया जाता है, उदाहरण के लिए कील के नुकीले सिरे पर, वो इन कार्यों को आसान बनाने में एक भूमिका निभाता है? किसी पृष्ठ के प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। दाब बराबर है बल बटा क्षेत्रफल जिस पर यह लगता है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। यहाँ पर हम केवल उन बलों पर विचार करते हैं जो उस पृष्ठ के लंबवत हैं जिस पर दाब ज्ञात करना है। पहेली ने कहा, अब मेरी समझ में आया कि कुलियों को जब भारी बोझ उठाना होता है तो वे अपने सिर पर एक कपड़े को गोल लपेटकर क्यों रखते हैं। चित्र ग्यारह दशमलव एक तीन। इस प्रकार वे अपने शरीर से बोझ के संपर्क क्षेत्रफल को बढ़ा देते हैं, अतः उनके शरीर पर लगने वाला दाब कम हो जाता है और वे बोझ को आसानी से उठा सकते हैं। इस पृष्ठ पर नीचे चित्र ग्यारह दशमलव एक तीन दिखाया गया है। इस चित्र में भारी बोझ को ले जाते हुए एक कुली को दिखाया गया है। पृष्ठ एक सौ अड़तीस। ध्यान दीजिए कि उपरोक्त व्यंजक में क्षेत्रफल हर में है, इसलिए यदि बल बराबर हो तो पृष्ठ का क्षेत्रफल जितना कम होगा उस पर दाब उतना ही अधिक होगा। कील के नुकीले सिरे का क्षेत्रफल इसके शीर्ष की अपेक्षा बहुत कम है, इसलिए वही बल कील के नुकीले सिरे को लकड़ी के तख्ते में ठोकने के लिए पर्याप्त दाब उत्पन्न कर देता है। क्या अब आप बता सकते हैं कि कंधे पर लटकाने वाले थैलों में चौड़ी पट्टी क्यों लगाई जाती है? इन थैलों में बारीक पट्टी क्यों नहीं लगाई जाती? और काटने तथा सुराख करने वाले औजारों के किनारे सदैव तीक्ष्ण क्यों होते हैं? क्या द्रवों तथा गैसों द्वारा भी दाब लगता है? क्या ये भी उस क्षेत्रफल पर निर्भर होता है जिस पर बल कार्य करता है? आइए ज्ञात करें। ग्यारह दशमलव नौ द्रवों तथा गैसों द्वारा लगाया गया दाब। क्रियाकलाप ग्यारह दशमलव आठ।
पारदर्शी कांच की एक नली अथवा प्लास्टिक का पाइप लीजिए। पाइप या नली की लंबाई लगभग 25 सेंटीमीटर तथा इसका व्यास लगभग 5 से 7.5 सेंटीमीटर होना चाहिए। एक अच्छी पतली रबड़ की शीट भी लीजिए। आप गुब्बारे की रबड़ का प्रयोग कर सकते हैं। पाइप के एक सिरे पर रबड़ की शीट को तान कर बाँध दीजिए। पाइप को ऊर्ध्वाधर स्थिति में रखते हुए बीच में से पकड़िए। चित्र 11.14 अपने किसी मित्र से पाइप में कुछ पानी उड़ेलने के लिए कहिए। क्या रबड़ की शीट बाहर की ओर फूल जाती है? पाइप में पानी के स्तंभ की ऊंचाई भी नोट कीजिए। पाइप में कुछ पानी और उड़ेलिए। रबड़ शीट के फुलाव तथा पाइप में पानी के स्तंभ की ऊंचाई को पुनः नोट कीजिए। इस प्रक्रिया को कुछ बार दोहराइए। क्या आप रबड़ शीट के फुलाव तथा पाइप में पानी के स्तंभ की ऊंचाई में कुछ संबंध देख पाते हैं? इस पृष्ठ पर ऊपर चित्र 11.14 दिखाया गया है। इस चित्र में यह बताया गया है कि किसी बर्तन की तली पर पानी द्वारा लगाया जाने वाला दाब पानी के स्तंभ की ऊंचाई पर निर्भर करता है। क्रियाकलाप 11.9 प्लास्टिक की एक बोतल लीजिए। आप पानी या मृदुपेय यानी सॉफ्ट ड्रिंक की उपयोग की जा चुकी कोई बोतल ले सकते हैं। चित्र 11.15 में दर्शाए अनुसार बोतल के पेंदे के पास कुछ सेंटीमीटर लंबी कांच की एक बेलनाकार नली लगाइए। ऐसा करने के लिए कांच की नली के एक सिरे को थोड़ा सा गर्म कीजिए और फिर जल्दी से बोतल के पेंदे के समीप घुसा दीजिए। सुनिश्चित कीजिए कि जोड़ के पास से पानी न रिसे। यदि पानी रिसता है तो इसको पिघले मोम से अच्छी प्रकार बंद कीजिए। कांच की नली के मुँह को क्रियाकलाप 11.8 के अनुसार एक पतली रबड़ की शीट से बंद कीजिए। अब बोतल को पानी से आधा भरिए। आप क्या देखते हैं? इस बार कांच की नली के मुँह पर लगाई गई रबड़ की शीट क्यों फूल जाती है?
बोतल में कुछ पानी और डालिए। क्या रबड़ की शीट के फुलाव में कुछ अंतर आता है? पृष्ठ एक सौ उनतालीस। ध्यान दीजिए कि रबड़ की शीट को बर्तन के नीचे नहीं बल्कि पार्श्व में, दीवार में लगाया गया है। क्या इस स्थिति में रबड़ शीट का फूलना यह दर्शाता है कि पानी बर्तन की दीवारों पर भी दाब डालता है? आइए इसकी और अधिक छानबीन करें। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर चित्र 11.15 दिखाया गया है। इसके माध्यम से यह बताने की चेष्टा की गई है कि द्रव बर्तन की दीवारों पर दाब डालता है। क्रियाकलाप 11.10 प्लास्टिक की एक खाली बोतल अथवा एक बेलनाकार बर्तन लीजिए। आप खाली डिब्बा या प्लास्टिक की बोतल का उपयोग कर सकते हैं। बोतल के पेंदे के पास चारों दिशाओं में चार सुराख कीजिए। ध्यान दीजिए कि सुराख पेंदे से समान ऊंचाई पर हों। चित्र 11.16। अब बोतल को पानी से भरिए। आप क्या देखते हैं? क्या सुराखों से निकलता पानी बोतल से बराबर की दूरी पर गिरता है? यह क्या दर्शाता है? क्या अब आप कह सकते हैं कि द्रव बर्तन की दीवारों पर दाब डालते हैं? इस पृष्ठ पर ऊपर चित्र 11.16 दिखाया गया है। इस चित्र के माध्यम से यह दर्शाया गया है कि द्रव बर्तन की दीवारों पर समान गहराई पर समान दाब डालते हैं। क्या गैसें भी दाब डालती हैं? क्या वे भी जिस बर्तन में रखी जाती हैं उसकी दीवारों पर दाब डालती हैं? आइए ज्ञात करें। जब आप किसी गुब्बारे को फुलाते हैं तो उसके मुँह को क्यों बंद करना पड़ता है? यदि किसी फुलाए हुए गुब्बारे के मुँह को खोल दें तो क्या होता है? मान लीजिए आपके पास एक ऐसा गुब्बारा है जिसमें सुराख है, क्या आप इसे फुला पाएँगे? यदि नहीं तो क्यों? क्या हम कह सकते हैं कि वायु प्रत्येक दिशा में दाब लगाती है? बूझो ने पूछा, जल संभरण के लिए प्रयोग किए जाने वाले पाइपों के लीक करते हुए जोड़ों या सुराखों से मैंने पानी के फव्वारों को बाहर आते देखा है। क्या ये पानी द्वारा पाइप की दीवारों पर लगाए जाने वाले दाब के कारण नहीं है? पृष्ठ 140। स्मरण कीजिए कि यदि साइकिल की ट्यूब में पंक्चर हो तो इसके अंदर की हवा का क्या होता है?
क्या ये प्रेक्षण दर्शाते हैं कि वायु किसी फुलाए हुए गुब्बारे या साइकिल की ट्यूब की अंदर की दीवारों पर दाब डालती है? इस प्रकार हम कह सकते हैं कि गैसें जिस बर्तन में रखी जाती हैं, उसकी दीवारों पर दाब डालती हैं। ग्यारह दशमलव एक शून्य। Vaayumandaliya Daab. हम जानते हैं कि हमारे चारों ओर वायु है। वायु के इस आवरण को वायुमंडल कहते हैं। वायुमंडलीय वायु पृथ्वी के तल से कई किलोमीटर ऊपर तक फैली हुई है। इस वायु द्वारा लगाए गए दाब को Vaayumandaliya Daab कहते हैं। हम जानते हैं कि प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। यदि हम एक इकाई क्षेत्रफल की कल्पना करें और इसके ऊपर वायु से भरा एक लंबा बेलन खड़ा हुआ माने, तब इस बेलन में वायु पर लगने वाला Gurutv Bal Vaayumandaliya Daab के बराबर होगा। चित्र ग्यारह दशमलव एक सात। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र ग्यारह दशमलव एक सात दिखाया गया है। इस चित्र के माध्यम से यह बताया गया है कि इकाई क्षेत्रफल के वायु स्तंभ पर लगने वाला Gurutv Bal Vaayumandaliya Daab के बराबर है। इस चित्र में इकाई क्षेत्रफल को दर्शाया गया है। लेकिन Vaayumandaliya Daab है कितना? आइए इसके परिमाण के बारे में विचार करें। क्रियाकलाप ग्यारह दशमलव एक एक। एक अच्छी रबड़ का एक चूषक यानी सकर लीजिए। ये रबड़ के एक छोटे प्याले की भांति दिखाई देता है। चित्र ग्यारह दशमलव एक आठ। इसको किसी समतल चिकने पृष्ठ पर ज़ोर से दबाइए। क्या ये पृष्ठ से चिपक जाता है? इसको खींचकर पृष्ठ से उठाने का प्रयत्न कीजिए। क्या आप सफल हो पाते हैं? चित्र ग्यारह दशमलव एक आठ। इस चित्र में एक पृष्ठ पर दबाया हुआ रबड़ का चूषक दिखाया गया है। जब आप चूषक को दबाते हैं तो कप तथा पृष्ठ के बीच की अधिकांश वायु बाहर निकल जाती है। चूषक पर Vaayumandaliya Daab लगता है, इसलिए यह पृष्ठ के साथ चिपक जाता है। चूषक को पृष्ठ से खींचकर अलग करने के लिए लगाया गया बल इतना अधिक होना चाहिए कि ये Vaayumandaliya Daab पर पार पा सके।
इस क्रियाकलाप से संभवतः आपको Vaayumandaliya Daab के परिमाण का अनुमान लग गया होगा। वास्तव में यदि चूषक तथा पृष्ठ के बीच में से समस्त वायु को निकाल दिया जाए तो किसी भी मनुष्य के लिए चूषक पृष्ठ से खींचकर अलग करना संभव नहीं होगा। क्या इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि Vaayumandaliya Daab कितना अधिक होता है? बूझो ने पूछा, यदि मेरे सिर का क्षेत्रफल 15 सेंटीमीटर गुणा 15 सेंटीमीटर हो तो मेरे सिर पर वायु कितना बल लगा रही है? एक 15 सेंटीमीटर गुणा 15 सेंटीमीटर क्षेत्रफल तथा वायुमंडल की ऊंचाई के बराबर ऊंचाई के स्तंभ में वायु के कारण लगने वाला बल लगभग 225 किलोग्राम द्रव्यमान के किसी पिंड पर लगने वाले Gurutv बल 2250 एन के बराबर होता है। चित्र 11.19। इस Gurutv बल के नीचे हम दबकर पिचक क्यों नहीं जाते? इसका कारण है कि हमारे शरीर के अंदर का दाब भी Vaayumandaliya Daab के बराबर है और ये बाहर के दाब को संतुलित कर देता है। इस पृष्ठ पर चित्र 11.19 दिखाया गया है। इस चित्र के माध्यम से आपके सिर पर Vaayumandaliya Daab को दिखाया गया है। इस पृष्ठ पर नीचे बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। क्या आप जानते हैं, सत्रहवीं शताब्दी में जर्मनी के एक वैज्ञानिक ऑटो वॉन गेरिक ने बर्तनों से वायु बाहर निकालने के एक पंप का आविष्कार किया। इस पंप की सहायता से उन्होंने नाटकीय ढंग से वायु दाब के बल का प्रदर्शन किया। उन्होंने धातु के दो खोखले अर्धगोले लिए, जिनमें प्रत्येक का व्यास इक्यावन सेंटीमीटर था। इन गोलों को एक साथ जोड़कर उनके बीच की वायु निकाल दी गई। तब प्रत्येक अर्धगोले पर आठ आठ घोड़े विपरीत दिशा में खींचकर अलग करने के लिए लगाए। चित्र ग्यारह दशमलव दो शून्य। वायु दाब का बल इतना अधिक था कि इतने घोड़े भी अर्धगोलों को अलग न कर पाए।
चित्र ग्यारह दशमलव दो शून्य। इस चित्र में अर्धगोलों को खींचते हुए घोड़े दिखाए गए हैं। पृष्ठ 142। प्रमुख शब्द Vaayumandaliya Daab, Sampark Bal, Sthirvaidyut Bal, बल, Gharshan, Gurutviya Bal, Gurutv, Chumbakiya Bal, Peshiya Bal, Asampark Bal, Daab, Abhikarshan, Kheenchna, Apkarshan, Dhakka Dena. आपने क्या सीखा? बल, Dhakka Dena, अपकर्षित करना या Kheenchna, अभिकर्षित करना हो सकता है। बल दो वस्तुओं के बीच अन्योन्य क्रिया के कारण लगता है। बल का परिमाण तथा दिशा दोनों होते हैं। किसी वस्तु की चाल में परिवर्तन अथवा गति की दिशा में परिवर्तन अथवा दोनों में होने वाले परिवर्तन का अर्थ है इसकी गति की अवस्था में परिवर्तन होना। किसी वस्तु पर लगने वाला बल उसकी गति की अवस्था में अथवा उसकी आकृति में परिवर्तन कर सकता है। किसी वस्तु पर लगने वाला बल उसके साथ संपर्क में आने पर या संपर्क में आए बगैर लग सकता है। प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। द्रव तथा गैसें बर्तनों की दीवारों पर दाब लगाते हैं। हमारे चारों ओर की वायु द्वारा लगाए गए दाब को Vaayumandaliya Daab कहते हैं। अभ्यास एक, धक्के या खिंचाव के द्वारा वस्तुओं की गति की अवस्था में परिवर्तन के दो दो उदाहरण दीजिए। दो, ऐसे दो उदाहरण दीजिए जिनमें लगाए गए बल द्वारा वस्तु की आकृति में परिवर्तन हो जाए। तीन, निम्नलिखित कथनों में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क, कुएँ से पानी निकालते समय हमें रस्सी को रिक्त स्थान पड़ता है। ख, एक आवेशित वस्तु अनावेशित वस्तु को रिक्त स्थान करती है। ग, सामान से लदी ट्रॉली को चलाने के लिए हमें उसको खाली स्थान पड़ता है।
घ, किसी चुंबक का उत्तरी ध्रुव दूसरे चुंबक के उत्तरी ध्रुव को खाली स्थान करता है। चार, एक धनुर्धर लक्ष्य पर निशाना साधते हुए अपने धनुष को खींचती है। तब वो तीर को छोड़ती है जो लक्ष्य की ओर बढ़ने लगता है। इस सूचना के आधार पर इन प्रकथनों में दिए गए शब्दों का उपयोग करके रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पृष्ठ 143। पेशीय या संपर्क, असंपर्क, गुरुत्व, Gharshan, आकृति या आकर्षण। क, धनुष को खींचने के लिए धनुर्धर एक बल लगाती है जिसके कारण इसकी रिक्त स्थान में परिवर्तन होता है। ख, धनुष को खींचने के लिए धनुर्धर द्वारा लगाया गया बल रिक्त स्थान बल का उदाहरण है। ग, तीर की गति की अवस्था में परिवर्तन के लिए उत्तरदायी बल का प्रकार रिक्त स्थान बल का उदाहरण है। घ, जब तीर लक्ष्य की ओर गति करता है तो इस पर लगने वाले बल रिक्त स्थान तथा वायु के रिक्त स्थान के कारण होते हैं। पांच, निम्न स्थितियों में बल लगाने वाले कारक तथा जिस वस्तु पर बल लग रहा है उनको पहचानिए। प्रत्येक स्थिति में जिस रूप में बल का प्रभाव दिखाई दे रहा है उसे भी बताइए। क, रस निकालने के लिए नींबू के टुकड़ों को उंगलियों से दबाना। ख, दंतमंजन की ट्यूब से पेस्ट बाहर निकालना। ग, दीवार में लगे हुए हुक से लटकी कमानी के दूसरे सिरे पर लटका एक भार। घ, ऊंची कूद करते समय एक खिलाड़ी द्वारा एक निश्चित ऊंचाई की छड़ यानी बाधा को पार करना। छह, एक औजार बनाते समय कोई लोहार लोहे के गर्म टुकड़े को हथौड़े से पीटता है। पीटने के कारण लगने वाला बल लोहे के टुकड़े को किस प्रकार प्रभावित करता है? सात, एक फुलाए हुए गुब्बारे को संश्लिष्ट कपड़े के टुकड़े से रगड़कर एक दीवार पर दबाया गया। ये देखा गया कि गुब्बारा दीवार से चिपक जाता है।
दीवार तथा गुब्बारे के बीच आकर्षण के लिए उत्तरदायी बल का नाम बताइए। आठ। आप अपने हाथ में पानी से भरी एक प्लास्टिक की बाल्टी लटकाए हुए हैं। बाल्टी पर लगने वाले बलों के नाम बताइए। विचार विमर्श कीजिए कि बाल्टी पर लगने वाले बलों द्वारा इसकी गति की अवस्था में परिवर्तन क्यों नहीं होता। नौ। किसी उपग्रह को इसकी कक्षा में प्रमोचित करने के लिए किसी रॉकेट को ऊपर की ओर प्रक्षेपित किया गया। प्रमोचन मंच को छोड़ने के तुरंत बाद रॉकेट पर लगने वाले दो बलों के नाम बताइए। दस। जब किसी ड्रॉपर के चंचू यानी नोजल को पानी में रखकर इसके बल्ब को दबाते हैं तो ड्रॉपर की वायु बुलबुलों के रूप में बाहर निकलती हुई दिखलाई देती है। बल्ब पर से दाब हटा लेने पर ड्रॉपर में पानी भर जाता है। ड्रॉपर में पानी के चढ़ने का कारण है क, पानी का दाब, ख, पृथ्वी का गुरुत्व, ग, रबड़ के बल्ब की आकृति, घ, Vaayumandaliya Daab. पृष्ठ 144 विस्तारित अधिगम, क्रियाकलाप एवं परियोजनाएँ। एक, सूखे रेत की लगभग 10 सेंटीमीटर मोटाई की तथा 50 सेंटीमीटर गुणा 50 सेंटीमीटर क्षेत्रफल की एक क्यारी बनाइए। सुनिश्चित कीजिए कि इसका ऊपरी पृष्ठ समतल हो। लकड़ी या प्लास्टिक का एक स्टूल लीजिए। ग्राफ पेपर से एक सेंटीमीटर चौड़ी दो पट्टियाँ काटिए। स्टूल की किसी भी टांग पर एक पट्टी को निचले सिरे पर तथा दूसरी पट्टी को ऊपर के सिरे पर चिपकाइए। अब धीरे से स्टूल को रेत की क्यारी पर इस प्रकार रखिए कि इसकी टांगें रेत पर टिकी रहें। यदि आवश्यकता हो तो रेत की क्यारी के साइज़ को बढ़ा लीजिए। अब स्टूल की सीट पर एक बोझा, जैसे किताबों से भरा स्कूल का बस्ता, रखिए। ग्राफ पेपर पर रेत के तल का चिन्ह लगाइए। इससे आपको ज्ञात होगा कि स्टूल की टांगें रेत में कितनी गहराई तक धंसी हैं।
अब स्टूल को उल्टा कीजिए, जिससे कि इसकी सीट रेत की क्यारी पर टिके। स्टूल अब जिस गहराई तक धंसता है, उसे नोट कीजिए। अब फिर से उसी बोझे को स्टूल पर रखिए, जो आपने पहली बार रखा था। नोट कीजिए कि स्टूल कितनी गहराई तक रेत में धंसता है। दोनों स्थितियों में स्टूल द्वारा लगाए गए दाब की तुलना कीजिए। दो, एक गिलास लीजिए और इसे पानी से भरिए। गिलास के मुँह को पोस्ट कार्ड जैसे एक मोटे कार्ड से ढकिए। एक हाथ से गिलास को पकड़िए तथा दूसरे हाथ से कार्ड को इसके मुँह पर दबाकर रखिए। कार्ड को हाथ से दबाते हुए गिलास को उल्टा कीजिए। सुनिश्चित कीजिए कि गिलास ऊर्ध्वाधर रहे। कार्ड पर लगाए हुए हाथ को धीरे से हटाइए। आप क्या देखते हैं? क्या कार्ड नीचे गिरता है और पानी बिखर जाता है? थोड़े अभ्यास के पश्चात आप देखेंगे कि कार्ड को सहारा देने वाले हाथ को हटा लेने पर भी कार्ड गिरता नहीं और यह पानी को गिलास में रोके रखता है। इस क्रियाकलाप को कार्ड के स्थान पर कपड़े का प्रयोग करके करने का प्रयत्न कीजिए। चित्र ग्यारह दशमलव दो एक। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे चित्र ग्यारह दशमलव दो एक दिखाया गया है। पृष्ठ 145 तीन। विभिन्न साइज़ तथा आकृतियों की चार से पाँच प्लास्टिक की बोतलें लीजिए। चित्र ग्यारह दशमलव दो दो में दर्शाए अनुसार इन्हें कांच या रबड़ की ट्यूब के छोटे टुकड़ों से जोड़िए। इस व्यवस्था को एक समतल सतह पर रखिए। अब किसी भी एक बोतल में पानी डालिए। देखिए कि जिस बोतल में पानी डाला गया है, वो पहले भरती है या सभी बोतलें साथ-साथ भरती हैं। सभी बोतलों में पानी के तल को समय-समय पर नोट कीजिए। अपने प्रेक्षणों की व्याख्या करने का प्रयत्न कीजिए। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे चित्र ग्यारह दशमलव दो दो दिखाया गया है। इसी के साथ 18 अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय 11 यहाँ समाप्त हुआ। वाचक बाबला कोछड़।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्यपुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग कुसुम लता, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.